अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, welcome back. सो मैं लेकर आ चुकी हूँ आप सबके लिए हमारे फेवरेट नॉवल मेरा मर्ज़ तू के एपिसोड 12 को, जिसे समझ पड़ेगी तो वो पढ़ते हैं, इसलिए कि याद से कर देना चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही वीडियो को लाइक ऐसे मोस्ट रोमांटिक नॉवेल्स के लिए, बिकॉज आपको ऐसे नॉवेल्स कहीं पर भी नहीं मिलेंगे। और ये फर्स्ट टाइम Malisha Rana यानी कि मैं लिख रही हूँ वनी बेस पर नॉवल, और आप देख ही रहे होंगे कि ये कितना रोमांटिक और इंटरेस्टिंग और सबसे अलग यूनिक स्टोरी है। तो जल्दी से पढ़ते हैं इसे, अपना प्यार यूं ही देते रहे हमारा साथ देकर। चलो बहुत हो गया नाटक, उठो अब और मेरे कपड़े इस्त्री करके दो। हारिब सोच रहा था कि शायद Amaya नाटक कर रही है। सुनो, तुमसे कुछ कह रहा हूँ, उठो। अब की मर्तबा वो तलख अंदाज से बोला, मगर Amaya वैसे ही लेटी हुई थी। तुम्हें सुनाई नहीं दे रहा क्या? बाजू से पकड़े झिझोड़ता अचानक से हाइजल के बदन को गर्म देख, तुम्हें बुखार है क्या? दिल पर सदमा लेने के बायस वो लड़की बीमार पड़ चुकी थी। आखिर अपना ख्याल क्यों नहीं रख सकती हो तुम? फ़ौरन से मोबाइल निकाल वो डॉक्टर को कॉल करने लगा। डॉक्टर फ़ौरन से पहले मेरे घर पहुंच, मेरी बीवी को बुखार है और आंखें नहीं खोल रही। वो यूँ हुक्म जताता डॉक्टर को भी अपने गुलाम की तरह ट्रीट कर रहा था। पर सर, मैं 20 किलोमीटर का फासला कैसे तय करके आ सकता हूँ? आप हॉस्पिटल अपनी बेगम को ले आए। इतना बड़ा डॉक्टर होने के बावजूद वो रिक्वेस्ट ज़दा अंदाज से बात कर रहा था। तुझे समझ नहीं आ रही, मेरी बीवी बेहोश पड़ी है और अगर तू अभी के अभी यहाँ नहीं पहुँचा तो आइंदा अपने हॉस्पिटल जाने के काबिल नहीं बचेगा तू। इसकी एक धमकी काफ़ी थी। जी सर कहता डॉक्टर भागते हुए गाड़ी में बैठता गांव के लिए रवाना हो गया। तुम्हें कुछ नहीं होगा, सुन रही हो ना, मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा। Amaya के रुखसार को छूते हुए वो इसे तसल्ली देने की कोशिश कर रहा था। तभी कमरे से बाहर निकलता, अम्मा जी वो Amaya को बुखार है बहुत तेज़, आप कुछ कर दो जब तक डॉक्टर नहीं आ जाता। हारिब के चेहरे का उड़ा रंग देख इसकी वालदा दंग रह गई। बुखार ही है, इसमें डॉक्टर को बुलाने की क्या ज़रूरत थी, खुद ही ठीक हो जाएगी। वैसे भी गांव वालों के सामने हमने अपनी नाक नहीं कटवानी, जो एक वनी में लाई लड़की का इलाज करवाएं डॉक्टर बुलाकर। सुपारी काटती वो इंतहाई बेहिसी का मुजाहरा कर रही थी।
अम्मा ये मत भूलें कि वो मेरी बीवी भी है, जिसके हर दुख तकलीफ़ खुशी गमी का शरीक हयात मैं भी हूँ, और इसे जो तकलीफ़ पहुँचेगी इसका दर्द मुझे भी इतना ही मिलेगा। और एक बात मेरी भी कान खोल कर सुन लें, अगर इसे किसी ने तकलीफ़ पहुँचाने की कोशिश की तो इस इंसान की ज़िंदगी में मैं बहुत सी तकलीफ़ें ले आऊँगा। अपनी माँ को वो वॉर्न कर गया। खुद किचन में जाए ठंडे पानी का बोल भरता वो वापस अपने कमरे में चला गया। अम्मा जी आखिर ये हो क्या रहा है? वनी मिलाई लड़की मुझे तो लगता है हारिब भाई को ही बागी कर देगी। वो आपको आंखें दिखा रहे हैं इस दो टके की लड़की के लिए। कहीं ऐसा ना हो कि इसके चलते वो हम सबको ही इस घर से निकाल दें। आपको कुछ करना चाहिए। जहां अम्मा जी सबको अम्मा जी को भड़काने का काम इनकी ख़ास मुलाजमा कर रही थी, वहीं अपने बेटे का पागलपन वो ख़ुद भी नोट करती फ़िक्रमंद होने लगी थी। बार बार मुसलसल वो ठंडे पानी की पट्टियाँ करता Amaya के बुखार को कम करने की कोशिश कर रहा था। तब तक डॉक्टर भी आ गया। Amaya को चेकअप किए, लगता है काफ़ी गहरा सदमा लिया हुआ है इन्होंने, इस वजह से बुखार भी आया है। बाकी मैंने इंजेक्शन लगा दिया है, कुछ देर में होश भी आ जाएगा। बाद में आप कुछ खिला कर ये दवाई खिला देना इन्हें। डॉक्टर के तसल्ली बख्श जवाब को सुनता सुकून की सांस मिली थी इसे। बाकी सब तो ठीक है, पर होश अभी क्यों नहीं आ रहा? इसे कुछ करो ना, डॉक्टर हो तुम। सर मैं क्या कर सकता हूँ, आप प्लीज़ इंतज़ार करें, जब होश आ जाए तब कॉल करके मुझे बता देना। अपना बैग उठाए वो वहाँ से जाने लगा, पर हारिब इसकी बाजू पकड़े, जब तक मेरी बीवी को होश नहीं आ जाता तुम कहीं नहीं जाओगे। पर सर, डॉक्टर जवाब देना चाहता था, पर हारिब की सुर्ख आँखों से घूरना इसे खामोशी से वहीं बैठने पर मजबूर कर गया। ठीक दस मिनट बाद Amaya अपनी आंखों को खोलती पानी मांगने लगी। सर देखें होश आ गया, अब मैं चलता हूँ, पहले बहुत देर हो चुकी है। शुक्र की सांस ले डॉक्टर ने इजाज़त मांगी। ठीक है चले जाना, पहले से तो देख लो। Amaya के होश में आते ही एक मरतबा फिर से चेहरे पर गुस्सा सवार कर लिया था इसने। सर अब बुखार तकरीबन उतर चुका है, फ़िक्रमंदी की कोई बात नहीं। बाकी जो पट्टियाँ आपने की थी इस वजह से बॉडी का टेम्परेचर सही है हो चुका है। डॉक्टर की बात सुन Amaya हैरत से हारिब की जानिब देखने लगी। वो शख्स तो जो दर्द देकर सुकून हासिल करता है, इसकी बेहोशी में इसकी खिदमत कैसे कर सकता है? लो पानी पियो। डॉक्टर के कमरे से बाहर जाते ही हारिब गिलास में पानी डालता Amaya की जानिब किया। गिलास पकड़े वो तीन घूंट पानी के पीती वापस से गिलास साइड टेबल पर रखने लगी, मगर अचानक से अपनी बाजू में अम्मा जी के पकड़ने के बायस दर्द सहन करती हल्का सा सिसक उठी।
क्या हुआ यार, तुमसे किसने कहा उठने को? मुझे नहीं पकड़ा सकती थी? Amaya की कलाई पकड़ता गुस्सा होने लगा, पर इसका यूँ छूना भी Amaya को दर्द देने लगा था। हुआ क्या है यहाँ पर? यूँ गौर से देख उंगलियों के छुपे निशान पाए। क्या ये शुएब की जानिब से मिलने वाला दर्द है? वो कंफर्म कर रहा था ताकि इसके बाद सही इंसान को सज़ा दे पाए। न नहीं, अपनी वजह से किसी और को तकलीफ़ नहीं पहुंचाना चाहती थी वो, तभी फ़ौरन से नहीं कह दिया। तो फिर कौन है इस दर्द की वजह? यूँ मुसलसल इस शख्स के सवालात से तंग आती। कोई नहीं है वजह, मेरे खुद ही मोच आ गई थी। बेशक Amaya झूठ बोल रही थी और इस बात से वाकिफ़ अच्छे तरीके से Harib खुद भी हो चुका था। बिल्कुल खामोश वो फर्स्ट एड किट लाए खुद Amaya की पट्टी करने लगा, पर इस शख्स को खामोश होना Amaya को मज़ीद परेशान कर रहा था कि आखिर अब ये क्या चाहता है। नुसरत कहाँ पर हो? जल्दी जो सूप कहाँ है वो लेकर आओ। अचानक से इसका चिल्ला कर पुकारना जहाँ Amaya को खौफज़दा कर गया था, वहीं मुलाजमा को भी भागते हुए सूप लाने पर मजबूर कर गया। चलो पियो इसे, फिर दवाई भी खानी है। बोल को इसके सामने रखता हुआ पीने का कहने लगा। वो मुझे नहीं पसंद, Amaya को जो कि आहिस्ता से बोली थी, मगर Harib को सुनाई दे गया। तुम्हारी पसंद की यहाँ कोई अहमियत नहीं है, जितना कहा है इतना करो। पाँच मिनट के अंदर अंदर ये मुकम्मल ख़त्म होना चाहिए। इसके गुस्से से खौफज़दा होते हुए बोल उठाए पीने लगी, पर गले से नीचे उतर पाना बहुत मुश्किल हो रहा था। बामुश्किल से वो चम्मच भर भर कर बस नॉन स्टॉप पिए जाए, मगर Amaya के चेहरे पर आ रहे अजीब व गरीब तासुरात देख इसके हाथ से पकड़ी चम्मच जो कि Amaya अपने मुंह में डालने वाली थी को रोकता अपने मुंह में डाली। ये क्या पीने लायक है जिसे तुम पिए जा रही हो, इतना नमक? हेलो, तुमसे कुछ पूछ रहा हूँ। इस लड़की को खामोशी में भी चुभती थी इस शख्स को। आपने ही कहा था कि मैं इसे पाँच मिनट के अंदर अंदर पीऊँ। नज़रें झुकाए वो खुद पर हावी Harib का खौफ जता रही थी। अगर मैं कहूँ जहर पी लो तो क्या वो भी पी लोगी? तुम तो बहुत बहादुर लड़की थी ना, लेकिन अब इतनी सी बात बताते हुए भी डर लगता है तुम्हें, या फिर सिर्फ ज़ुबान दूसरों की मोहब्बत को रिजेक्ट करने के लिए चलाती आ, चलानी आती है। अब पकड़ो और खाओ। इसे ज़बरदस्ती गोली निकाल Amaya की हथेली पर रखता हुआ इसे खाने का बोल गया। पिछली बेखौफ Amaya तो मर चुकी थी, जो अपने सामने जो आपके सामने है वो आपके बकौल आपकी ही ग़ुलाम है, जिसका काम है आपकी हर जायज़ नाजायज़ हुक्म की तामील करना। आखिर आप जैसे शख्स की मोहब्बत को रिजेक्ट करने जैसा गुनाह जो हो चुका था मुझसे, तो फिर अब सारी ज़िंदगी की ये सज़ा तो मुझे भुगतनी ही पड़ेगी। ऐसे हज़ारों गम वो अपने अंदर छिपाए हुए थी जिसे वो किसी को बता भी नहीं सकती थी। आराम करो, कोई जवाब नहीं था इस शख्स के पास, तभी वहाँ से जाना बेहतर समझा, जबकि Amaya की आंखों में आंसू थे। बाजू की पट्टी की जानिब देखती, ये नाटक क्यों कर रहे हो?
आखिर इन सबकी जिम्मेदार भी तो तुम ही हो, फिर इस फिक्रमंदी की वजह? वो खुद बहुत कंफ्यूज थी। मॉम डैड आपसे मैंने कहा था कि मुझे फाजिल के साथ शादी नहीं करनी, बल्कि इस वक्त किसी के साथ भी शादी नहीं करनी। फिर भी आप रिश्ता पक्का करके आ गए और वो हारिब समझता क्या है खुद को? बस जो कह दिया सब इसकी बात की तामील करें। हद हो गई। और आपने देखा इनकी बहू का हाल, जो लड़की हारिब की बीवी है, शक्ल से वो पढ़ी लिखी दिख रही थी, पर फिर भी कितना गंदा सलूक करते हैं सब। मैं तो इस गांव में जाकर अपनी ज़िंदगी हरगिज़ बर्बाद नहीं करूँगी। हिफ्सा जो कि पहले दिन से इस रिश्ते के ख़िलाफ़ थी, पर आज Amaya को देखते दिल मज़ीद खट्टा हो गया। पागल हो चुकी हो क्या? बचपन से ही तेरा रिश्ता फाजिल के साथ तय किया हुआ है और फाजिल पसंद भी करता है तुझे। वो तो रानी बना कर रखेगा तुम्हें। अब फिजूल का तमाशा बंद करके पहले बहुत सी तैयारियां करनी है हमें। अपने वालिदैन के आगे इस लड़की की हरगिज़ नहीं चलनी थी। गुस्से से पाँव पटकती वो अपने रूम में चली गई, पर एकदम ही इसने कमरे में रखा एक कदम ही इसने कमरे में रखा था जब बाजू से पकड़े कोई इस लड़की को अंदर खींच दरवाज़ा बंद कर गया। कौन है? घबराती हुई चिल्लाने लगी, मगर इसके मुंह पर वो शख्स अपना हाथ रखता, यार मैं हूँ हाशिम, तुम्हारा हाशिम। बहुत याद आ रही थी तुम्हारी, तभी चल आया, लेकिन तुम कहाँ गई हुई थी? हिफ्सा के असल इनकार करने की वजह यही लड़का था। हाशिम अच्छा हो ये तुम आगे, मैं बहुत परेशान हूँ, मेरी शादी है चार दिन बाद और मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी क्या करूँ। गले लगती वो अपना दुख बयान करने लगी। शादी पर कैसे इतनी जल्दी, हम अब क्या करेंगे? हाशिम खुद फिक्रमंद हो गया। भाग चलते हैं, आंसू साफ करते वो आखिरी हल बता गई। हिफ्ज़ा हम ऐसे नहीं कर सकते, तुम देखो देखो देख रही हो ना तुम्हारे वालिद की सिक्योरिटी ऊपर से दो मिनटों में पकड़ लेंगे हमें। वो साफ मना कर गया। फिर क्या कर क्या करें मैं करें ये मैं शादी नहीं कर सकती, मुझे तुम्हारे साथ रहना है। यूँ इस लड़की को रोते देख, अच्छा ठीक है हम भाग चलेंगे, पर अभी नहीं शादी के दिन, बस किसी तरह तुम बाहर आ जाना, शादी के माहौल में रश होगा तो हमें कोई पकड़ नहीं पाएगा। हाशिम मान चुका था, पर अभी नहीं, चार दिन बाद। ठीक है हाशिम, मैं कुछ भी करूँगी, बस मुझे तुम चाहिए। मजबूती से गले लगाती वो लड़की राज़ी हो गई। चलो मुझे प्यारी प्यारी सी किस तो दे दो यार, इतना तो कर ही सकती हूँ ना, वैसे भी चार दिन बाद हम दोनों की शादी होने वाली है। हिफ्सा को आंसू साफ करता हुआ इसे किस करने की फरमाइश करने लगा। हाशिम नहीं, तुम जानते हो ना मुझसे ये सब नहीं हो पाता। पीछे हटती वो मना कर गई। यार इसमें मुश्किल ही क्या है? सीने पर हाथ रखे वो इसे दरवाजे के साथ लगाता, बस इन दो लबों को आपस में जोड़ना ही तो किस है, सांसों की खुशबू में खुद को समेट देना ही तो हमें प्यार का एहसास करवाता है। इस लड़की के नरम गुलाबी होंठ जिन पर इस वक्त गुलाबी रंग की लिपस्टिक मौजूद थी के साथ आहिस्ता आहिस्ता अपने लबों को रगड़ता एक ही पल में इसके निचले होंठ को अपने लबों में दबाए पूरी शिद्दत के साथ लॉक कर गया।
अचानक से शख्स की ऐसी हरकत पर वो लड़की घबराती इसकी शर्ट को अपनी मुट्ठियों में जकड़ गई। वो लड़की अपनी खुद गर्जी के चलते फाजिल को धोखा दे रही थी, जिसने हमेशा से अपनी बीवी की सूरत इस लड़की को तसव्वुर किया, यहाँ तक कि ख़ुद को संभाल कर रखा, सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए जबकि ये लड़की धोखा दिए सबके सामने इसकी इंसल्ट किए भागने वाली थी। आखिर क्या होने वाला था इन दोनों के साथ? तो आजकल इतना ही करते रहे चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही वीडियो को लाइक लाइक ऐसे मोस्ट रोमांटिक नॉवेल्स के लिए।